हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आपको बहुत simple tarike se मशरूम फ्राई बनाना सिखाऊंगी। ये देखिए, मशरूम 250 ग्राम मैंने ले लिए, अच्छे से क्लीन कर लिया है इनको, अच्छे से साफ़ करके। इसके लिए मैंने तीन मीडियम साइज़ के ये तीन प्याज लिए हैं। आपके पास हरी मिर्च हो तो आप हरी मिर्च लेना ही, मेरी पास हरी मिर्च नहीं थी इसलिए मैंने ये सूखी चार मिर्चें ली हैं। आप प्याज को छोटा-छोटा चॉप कर लेंगे। ये देखिए जिस तरीके से मैं कर रही हूँ, ऐसे लंबी शेप में छोटा-छोटा चॉप कर लीजिए प्याज को बहुत अच्छे से। ये देखिए इस तरीके से प्याज को चॉप कर लीजिए और बीच से मिर्च को स्लिट कर लीजिए। मैं कह रही हूँ आपसे क्या हरी मिर्ची ही लीजिएगा। अब इसमें बस आधा चम्मच ऑयल डालिए, जीरा डालिए, जीरा तड़कने लग जाए तो इस स्टेज पर मैं इस मैंने ये कड़ी पत्ता भी डाला है, सूखे हुए कड़ी पत्ते हैं ये, हरी मिर्च डाल दी है। आ, ला, हरी मिर्च है नहीं इसलिए लाल मिर्च उसे मैं बोलूँगी। और इस स्टेज पर प्याज डाल दिया है। प्याज को अच्छे से जब भुन जाए, ये लाइट ब्राउन हो जाए, इस स्टेज पे हल्का सा नमक डाल देंगे जिससे कि प्याज थोड़ा सा लाइट ब्राउन हो जाए। इधर प्याज लाइट ब्राउन हो रहा है और साइड से मैंने मशरूम को दो पार्ट्स में काट लिया है। ये देखिए मशरूम को मैं दो पार्ट्स में काट रही हूँ। इस तरीके से आप मशरूम को कट कर लीजिए। ये देखिए इस तरीके से सभी मशरूमों को अच्छे से कट कर लीजिए। सभी मशरूम जब आप कट हो जाए उसके बाद आप देखेंगे प्याज भी थोड़ा सा लाइट ब्राउन हो गया है। अब इस स्टेज पर हम मशरूम को कढ़ाई में डाल देंगे और सौटे करेंगे। ये देखिए कुछ भी पानी वगैरह ऐड नहीं करना। और यहाँ पे हम बेसिक मसाले धनिया, हल्की सी मिर्च डालनी है क्योंकि हमने ऑलरेडी मिर्च डाल रखी है, और थोड़ी सी चुटकी भर हल्दी डालनी है बस। ये देखिए पूरे मशरूम अच्छे से फ्राई हो गए हैं और इन्हें एक बाउल में सर्व कर लेंगे। ये बहुत simple tarike se मैंने फ्राई किए हैं और लेकिन इतने टेस्टी हैं। आप एक बार ज़रूर ऐसे मशरूम को बनाइए और मशरूम एक बहुत हेल्दी डिश है, आप इसे बनाइए और एंजॉय कीजिए। बहुत टेस्टी लगते हैं। एक बार मेरे इस तरीके से बना के ज़रूर देखिए। Thank you.